हेलो फ्रेंड्स, मैं काजल आप सभी का welcome करती हूँ हमारे इस यूट्यूब चैनल Decode Exam में। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है रचना और रचनाकार। जैसा कि इस पर हम पहले एक क्लास कर चुके हैं, उसमें हमने एक मुख्य लेखक की ऑलमोस्ट सभी कृतियों के बारे में बात की थी, लेकिन आज के वीडियो में हम एक प्रसिद्ध लेखक की उसकी प्रसिद्ध कृति की यानी उसकी प्रसिद्ध रचना की बात करेंगे, जो कि अक्सर EXAM में पूछी जाती है और EXAM में क्वेश्चन भी इसी टाइप से आते हैं कि जैसे मान लीजिए मातृवंदना किसने लिखी है, ठीक है, और चार चार ऑप्शन आपके आ जाते हैं। तो आज हम ऐसी ही क्लास करेंगे यहाँ पे कि जिसमें हम एक प्रसिद्ध लेखक की प्रसिद्ध कृति को ही बस देखेंगे। यहाँ पे सारी कृतियाँ हम नहीं देखेंगे यहाँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। ठीक है, अब यहाँ पे मैं ऑलमोस्ट 53 कृतियाँ हैं और लेखक का मैं लेकर आई हूँ, तो वन बाय वन हम लोग देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला है मछली घर। मछली घर जी किसने लिखा है? विजय देव नारायण शाही जी ने। ओके, आगे बढ़ते हैं। अपनी शताब्दी के नाम, अपनी शताब्दी के नाम लिखा है दूधनाथ सिंह ने। ध्यान दीजिए, अगर आपको विजिबल ना हो तो आप, मैं बोल रही हूँ उसे ध्यान से सुनिए और चाहे तो साथ में नोट्स बनाते चलिए। लास्ट में मैं स्क्रीन के उस तरफ हो जाऊंगी और आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि ये सब आपका बिल्कुल क्लियर हो जाए। आगे देखते हैं, साए में धूप दुष्यंत कुमार जी का है। मातृवंदना गिरिधर शर्मा नवरत्न जी का है। काव्य प्रकाश चिंतामणि जी का है। स्वर्गारोहण विष्णुदास जी का है। गीत गोविंद भारतेंदु का है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का। पृथ्वीराज प्रयाग राधा कृष्ण दास का है। बीजक आप जानते ही होंगे कबीर जी का है। लालटीन की छत निर्मल वर्मा जी का है। मानस के हंस अमृतलाल नागर जी का है। ये झूठा सच यशपाल जी का है। यशपाल जी का हमने पिछली क्लास में इनकी सारी लगभग ऑलमोस्ट कृतियों को देखा था, उसमें झूठा सच भी था, तो ये इनका इम्पोर्टेंट है झूठा सच। पिघले पत्थर रांगे राघव जी का है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सूर सागर पता ही होगा ऑलमोस्ट सभी लोगों को, सूर सागर सूरदास जी का है। रसीदी टिकट अमृता प्रीतम जी का है। जुगलबंदी गिरिराज किशोर जी का है। आनंद मंजरी पंडित अंबिका दत्त दास जी का है, आनंद मंजरी। ओके, आगे बढ़ते हैं। क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन जी का है, ठीक है। आगे भी इनका आएगा, मधुशाला इनका बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी, और क्या भूलूं क्या याद करूं भी है। कलम का सिपाही अमृत राय जी का है। ओके, अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। आधे अधूरे ये भी अक्सर पूछा जाता है, आधे अधूरे मोहन राकेश जी का है। धूप के धान गिरजा कुमार माथुर जी का है। अशोक चंद्रगुप्त विद्यालंकर जी का है। हल्दी घाटी श्याम नारायण पांडे जी का है।
बोलती प्रतिमा श्री राम शर्मा जी का है। देहाती दुनिया शिवपूजन सहाय जी का है। आगे बढ़ते हैं, नीला चांद किसका है? नीला चांद शिव प्रसाद सिंह जी का है। सारा आकाश, सारा आकाश किसका है? सारा आकाश राजेंद्र यादव जी का है, ठीक है। चतुरी चमार इंपॉर्टेंट है ये, चतुरी चमार निराला जी का है। सीमाएं टूटती हैं श्रीलाल शुक्ल जी का है। एक इंच मुस्कान, इसे दो लोगों ने लिखा है, राजेंद्र यादव जी एवं मन्नू भंडारी जी ने इसे लिखा है। आधा गांव रही मासूम रजा जी का है, ठीक है। जिंदगी नामा कृष्णा सोबती का है। शतरंज की मोहरे अमृतलाल नागर जी का है ये, ठीक है। त्यागपत्र ये भी अक्सर पूछा गया है, त्यागपत्र जैनेन्द्र कुमार जी का है। चौखट द्रोणवीर कोहली जी का है, ठीक है। दुखम सुखम ममता कालिया जी का है, ये प्रसिद्ध लेखिका हैं दुखम सुखम ममता कालिया जी। भाषा भूषण जसवंत सिंह जी का है। अपराजिता रामेश्वर शुक्ल अंचल जी का है, ठीक है। भारत दुर्दशा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का है, ठीक है। आगे देखते हैं पृथ्वीराज रासो, इसको ये आदिकाल की कृति है, आदिकाल की रचना है ये, इसे लिखा है चंदर बरदाई जी ने, ठीक है। गीत गोविंद टीका ये कृष्ण भक्ति का है, मीराबाई ने इसे लिखा है। युगल शतक श्री भट्ट जी का है। परमानंद सागर परमानंद दास जी का है ये। उसी तरह से बानी पता होगा आपको, संत रैदास जी का है बानी। सत्यवती कथा ईश्वरदास जी का है। रामचरितमानस तुलसीदास जी का है। अक्सर हम कंफ्यूज होते हैं कि रामचरितमानस किसने लिखी है और रामायण किसने लिखी है, कंफ्यूजन हो जाता है, तो ध्यान रखिए रामचरितमानस तुलसीदास जी ने लिखा है और रामायण वाल्मीकि जी ने लिखा है, ठीक है। रंग में भंग, ठीक है, रंग में भंग मैथिली शरण गुप्त जी का है। प्रेम पचीसी गया प्रास गया प्रसाद शुक्ल स्नेही जी का है, ठीक है। मधुशाला पता ही है हरिवंश राय बच्चन जी की है। चांद का मुंह टेढ़ा है, मुक्तिबोध जो लेखक हैं उनका पूरा नाम क्या है देख लीजिए, गजानन माधव मुक्तिबोध, ठीक है, उन्हीं की है। चांद का मुंह टेढ़ा है गजानन माधव मुक्तिबोध, ठीक है। आमने सामने ये भी पूछा गया है किसी EXAM में, कुंवर नारायण जी का है। सेमल का फूल ये मार्कंडे जी का है। तो हमने यहाँ पे देखा 53 लेखक की, हमने एक लेखक का दो दो कृति भी आ गया है, उनका दो बार नाम भी आ गया है, उनकी जो मुख्य रचना है उसको हमने देखा। इसी तरह के क्वेश्चन EXAM में पूछे जाते हैं। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक भी इम्पोर्टेंट है, जैसा कि मैंने पिछली क्लास में भी आपको बोला था, एक दो मार्क्स के क्वेश्चन सभी EXAM में, चाहे वो किसी भी लेवल का हो जिसमें हिंदी पूछी जाती है, सब में रचना और रचनाकार का एक या दो मार्क्स का क्वेश्चन ज़रूर आता है, तो ये इम्पोर्टेंट है। ये मैंने कुछ लिस्टिंग आपके लिए की है, मैं ये नहीं कहूँगी कि इसी में से आपका आ जाएगा, लेकिन जो भी इम्पोर्टेंट मुझे लगा वो मैं आपके लिए यहाँ पे लाई हूँ। ऑलमोस्ट 53 लेखक और उनकी रचनाएं हैं, ठीक है। तो I hope कि ये आपको EXAM में बहुत हेल्प रहेगी इससे, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं, और अगर कोई सजेशन देना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट कर सकते हैं आप। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं, और अगर आप हमारे न्यू व्यूअर हैं और मेरे वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप Decode Exam जो चैनल है हमारा उसे सब्सक्राइब कर दीजिए। वहाँ से आप सामान्य हिंदी के लिंक पर जाएंगे प्लेलिस्ट में जाकर, तो आपको सारे वीडियोस मेरे मिल जाएंगे, ठीक है। और आगे भी जो वीडियोस आएंगे उसे भी आप देख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए, आपको ये क्लास कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अब मैं स्क्रीन के उस तरफ हो जाऊंगी और आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि ये बिल्कुल क्लियर हो जाए आपका। और जितना भी है उसे कोशिश करिए कि आपको याद हो जाए, कम से कम एक मतलब 53, 55 ऑलमोस्ट लेखक का आपके पास कृति हो जाएगा तो एक अच्छा खासा आपके पास रचना और रचनाकार का तैयार हो जाएगा मैटर, ठीक है। तो चलिए क्लास यहीं पे ओवर होती है। Thank you very much, और मैं उस तरफ हो जाऊंगी, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके।